नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम नेतराम भारती है और आज मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ संरचना जैसी लघु कथा समर्पित पत्रिका के संपादक, वरिष्ठ लघु कथाकार और समीक्षक आदरणीय श्री कमल चोपड़ा जी की एक लघु कथा जिसका शीर्षक है मायका। जी हाँ, मायका। तो आइए सुनते हैं। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि वह ऐसे दुश्मन देश में घूम रहे हैं जिसके साथ उनके देश का कई बार युद्ध हो चुका है। उनके तीनों शो जबरदस्त हिट हुए थे। लोगों का लगाव और प्यार देखकर वे दंग थे। लोगों की तालियां उनके कानों में गूंज रही थी। वे दोनों भाई गायक थे और यहां पाकिस्तान में प्रोग्राम करने आए थे। उन्हें तो अंदाजा भी नहीं था कि वे पाकिस्तान में भी उतने ही लोकप्रिय हैं जितने कि अपने देश में। कार हाईवे पर दौड़ रही थी। उन्होंने ड्राइवर से पूछा, ये सैदपुर गांव कहां पड़ेगा? जी रास्ते में ही पड़ेगा, हाईवे से 2 किलोमीटर अंदर, गाड़ी उधर ही ले लेना। चलते वक्त बापू ने उन्हें कहा था कि पाकिस्तान जा रहे हो तो सैदपुर जाकर वहीदन को मिलते आना। उसका परिवार उनके पड़ोस में ही रहता था। पड़ोस क्या, उनके दोनों घर एक जैसे ही थे। विभाजन के वक्त उन्हें पाकिस्तान जाना पड़ा। विभाजन के बाद कुछ वर्षों तक वहीदन के अब्बा की पाकिस्तान से चिट्ठियां आती रही। पता चला वहीदन की शादी सैदपुर में हो गई है। फिर एक साल बाद पता चला उसके अम्मी अब्बू दोनों गुजर चुके हैं। सैदपुर पहुंचकर पूछते पूछते वे किसी तरह वहीदन के घर पहुंच ही गए। दरवाजा खटखटाया तो एक बुजुर्ग सी महिला ने दरवाजा खोला। पुत्तर, मैं पिछाणा नहीं तैनू, तुसी कौन? हम दोनों कीरतपुर वाले सरदार सरदुल सिंह के बेटे हैं। इधर आए थे, सोचा आपसे मिलते चले। वहीदन को तो जैसे क्या ही मिल गया। उसकी आंखें भीग गई और वह मेरे पुत्र, मेरे पुत्र, मेरे पुत्र, मेरे मेरे पुत्र मेरे पुत्र कहती हुई उनके गले लगकर बाकायदा रोने लगी। उन्हें आशीर्वाद देते देते वहीदन का मुंह नहीं थक रहा था।
जिंदा रहो, जिंदा रहो, जिंदा रहो पुत्र, सौखे हो, जिंदा रहो, जिंदा रहो बेटे, सौखे हो।
अंदर ले जाकर उसने उनकी आवभगत शुरू कर दी। एकाएक वह उठकर बाहर गली में जा खड़ी हुई और आवाज लगाने लगी,
नी रशीदा, नी फत्तो, नी अबिदा, तुसी कित्थे हो? नी शबाना, तुसी कहन दिया सी ना कि मेरे मायके से कदी कोई नहीं आया। आ वेखो, इत्थे आओ, आ वेखो, अज मेरे मायके से मेरे भतीजे मेरा पत्ता सुर लेना आए हैं। आओ तुसी आओ वेखो।
और कुछ ही क्षणों में आसपास के लोग उनसे मिलने आ पहुंचे थे। किसी के हाथ में लस्सी का गिलास था तो किसी के हाथ में मिठाई। दोनों की आंखें गीली हो आई थी। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि लाइनें खींचने और युद्धों के बावजूद विभाजन कहां हुआ है। धन्यवाद।